दोस्तों, इस वीडियो में आज मैं बात करने वाला हूं, क्या blogging 2023 में प्रॉफिटेबल है? क्या 2023 में Blogging Dead हो चुकी है? ब्लॉगिंग मतलब वेबसाइट्स बनाना, उस पर कुछ आर्टिकल्स लिखना और पब्लिश कर देना। लोग आते हैं, आर्टिकल पढ़ते हैं, उनमें लगे हुए एड्स को भी देखते हैं और आपको पैसा मिलता है। जब वेब बहुत पॉपुलर हो रहा था इंडिया में तो इसे करना बहुत आसान था। मुझे याद है जब मैंने एक चार पेज की वेबसाइट बनाई थी और उस पर बहुत सारे लोग डेली आ रहे थे। मैंने उस साइट को कहीं प्रमोट नहीं किया था। वो ज़माना आज से 10-15 साल पुराना वाला ज़माना है, लेकिन अब वो नहीं रह गया। अब आप कोई भी वेबसाइट बनाते हो तो उसमें ऑटोमेटिकली लोग नहीं आते क्योंकि सैचुरेशन बहुत ज़्यादा है। तो ब्लॉगिंग पहले बहुत ईजी थी, अब डिफिकल्ट है। तो क्या पॉसिबल है, नहीं है, इस चीज़ के बारे में बात करते हैं। क्या Blogging Dead हो गई है? बिल्कुल नहीं। मैं अभी भी ऐसे बहुत सारे लोगों को जानता हूं जो हंड्रेड डॉलर से लेकर thousand dollar, two thousand dollar, five thousand dollar तक अर्न कर रहे हैं अपने एक ब्लॉग से, जो उन्होंने एक डेढ़ दो साल पहले क्रिएट किया है। सो Blogging Dead नहीं है, लेकिन ब्लॉगिंग बहुत बदल चुकी है, जस्ट लाइक सोशल मीडिया। जैसे सोशल मीडिया, जैसे Facebook आज से दस साल पहले था, अब वो वैसा नहीं है। ऐसे ही ब्लॉगिंग जो आज से दस साल पहले थी, पंद्रह साल पहले थी, अब वैसी वो रह नहीं गई है। बहुत कुछ चेंज हो गया है, उसमें तरीका बदल गया है। तो आप बात करते हैं कि कौन लोग देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं, मैकेनिज्म कैसे काम कर रहा है। भाई देखो, ब्लॉगिंग कहें तो जितनी भी सर्चेज हो रही हैं, आपको पता है गूगल पे 5.6 बिलियन सर्चेज होती हैं, जिसमें से 94% जो भी रिजल्ट आते हैं वो ऑर्गेनिक होते हैं, और उसमें से जो रिजल्ट मोस्टली जो होते हैं वो ब्लॉग्स ही होते हैं, जो कि लोगों के द्वारा लिखे गए होते हैं। अब किस केस में ब्लॉग शो अप नहीं होते सर्च इंजन में? जब जब आप किसी पर्टिकुलर ब्रांड को सर्च कर रहे होते हो। अगर आप किसी पर्टिकुलर ब्रांड को या उसका कनेक्शन किसी पर्टिकुलर ब्रांड से है तो ऑब्वियसली उस ब्रांड की वेबसाइट ही शो अप होगी, because वो एक बहुत बड़ा ब्रांड है और वो अपने बहुत पैसा सर्च इंजन पर अपने प्रेजेंस को लगाने के लिए लगा रहा है। तो ब्लॉगिंग करने में अभी चेंजेस क्या आए हैं, आपको क्या चीज ध्यान में रखनी है? देखो, ब्लॉगिंग करते वक्त सबसे पहली चीज योर मनी योर लाइफ वाले निश को कवर नहीं करना। इसका मतलब ऐसा कोई भी टॉपिक जिससे इंसान की हेल्थ, उसका फाइनेंस, उसकी शॉपिंग, उसकी बैंकिंग और इंश्योरेंस, इससे रिलेटेड अगर आप कोई भी चीज बना रहे हो तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं, as an individual blogger, as an individual blogger आप कभी भी उसको टारगेट नहीं कर पाओगे, नहीं कवर कर पाओगे, बिकॉज ये सारे टॉपिक को कवर करने के लिए ऑलरेडी कॉर्पोरेट वर्ल्ड के बड़े-बड़े नाम आपस में लड़ाई कर रहे हैं, तो उसके बीच में आप एक अकेले क्या करोगे? बड़ी कंपनी है जिसमें सौ सौ ब्लॉगर बैठे हैं एक टॉपिक पर लिखने के लिए, बनाने के लिए, साइट को ऑप्टिमाइज करने के लिए, seo एक्सपर्ट है, पचास पचास साठ साठ seo एक्सपर्ट लगे हुए हैं, तो आपका चांस थोड़ा सा इसमें you know कम हो जाता है थोड़ा। तो अगर आप इतनी ब्रॉड निश को अगर कवर करना चाहते हो तो भाई आपके लिए ये लेट हो चुका है। 2023 इन ब्रॉड निशेस को कवर करने के लिए सही वक्त नहीं है, क्योंकि अब ऑलरेडी बहुत सारे बड़े नाम उस पर कर रहे हैं। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि आप नहीं कर सकते। अभी भी ऐसी बहुत सारी अनसैचुरेटेड निश है, निश यानी कि टॉपिक, यानी कि कोई एक फील्ड है जिस पर आप ब्लॉग बनाकर पैसा कमा सकते हो। अब ये आपके ऊपर है कि आप उसे कितनी जल्दी फाइंड आउट करते हैं। अभी देखो पूरी दुनिया में औसत कह लूं मैं या पहले सालों के हिसाब से कह लूं, लगभग एक आपको आइडिया बताता हूं परसेंटेज का या अनुपात का, रेशियो का। 1.7 बिलियन वेबसाइट्स है, जिसमें से 600 मिलियन वेबसाइट ब्लॉग्स हैं। इसका मतलब अभी भी वेब पर इनका बोलबाला है, बहुत मात्रा में ये वेबसाइट है। तो लोग बना रहे हैं तो मुफ्त में, फोकट में तो बना नहीं रहे होंगे ऑब्वियसली। उसमें से बहुत परसेंटेज के जो लोग होंगे वो पैसा भी कमा रहे होंगे, तो आप भी कमा सकते हो। ये सारी चीज़ कैसे काम करती है? जैसे कोई भी सर्च इंजन पे जाता है, एक प्रॉब्लम लेके आता है, वो प्रॉब्लम सर्च करता है, देन कीवर्ड्स आते हैं, देन जाता है, देन ब्लॉग्स आते हैं, एंड देन पढ़ लेता है और उसको रिजल्ट मिल जाता है। अब देखो आज 2023 में ब्लॉगिंग करने के लिए आपको मतलब हर चीज का मास्टर होने की जरूरत नहीं है और आपको होना भी नहीं चाहिए। वो अलग जमाना था जब एक इंसान चार-चार टॉपिक की वेबसाइट चला रहा होता था, जैसे क्रिकेट के टिप्स, कुकिंग की चैनल, कुकिंग की वेबसाइट और क्रिसमस का व्लॉग, अलग-अलग टॉपिक का कुछ भी बना दो तो चल जाया करता था। आजकल आपको ब्लॉग जो बनाना है उस ही टॉपिक पर बनाना है जिस टॉपिक या जिस निश के आप एक्सपर्ट हो, ताकि आप उसमें ऐसी चीज प्रोवाइड कर पाओ जो क्वालिटी हो। आजकल क्वांटिटी नहीं चलती, आजकल क्वालिटी चलती है। क्वांटिटी तब चला करती थी जब वेबसाइट्स की कमी थी, वो पुराना दौर था जब दुनिया या भारत वेब पर आ ही रहा था तो कंटेंट नहीं था, तो आप कुछ भी डाल रहे थे तो उसकी एक ऑडियंस आपको मिल जा रही थी। अब ऐसा नहीं है। तो अब आपको कोई भी अगर ब्लॉग बनाना है, वेबसाइट बनानी है, तो उसी टॉपिक पर बनानी है जिस निश के आप एक्सपर्ट हो, और अगर नहीं भी हो तो उस निश के एक्सपर्ट आपको बनना पड़ेगा, तभी आप लोगों को यूनिक कंटेंट, यूनिक आइडियाज और क्वालिटी कंटेंट दे पाओगे। और आजकल मार्केट में वही चलता है, बिकॉज गूगल आपसे बहुत ज्यादा स्मार्ट है दोस्त। गूगल का एल्गोरिदम इतना अच्छा है कि भाई अब वो बता देगा कोई भी उसको देख के कि ये एआई द्वारा लिखा गया है, ओरिजिनल कंटेंट है, कहीं से कॉपी किया गया, कहीं से घुमाया गया, स्पिन किया हुआ आर्टिकल है, सब पता कर लगा लेगा। तो इसलिए आपको ये चीज करनी है। एआई से तो भाई कुछ नहीं होता, मैंने करके देख लिया, कोई रिजल्ट नहीं निकलता। ओरिजिनल कंटेंट अभी भी किंग है जो कि खुद से लिखा गया हो और ह्यूमन द्वारा लिखा गया हो, वो सिस्टम उसका सब पकड़ लेता है। जेनेरिक ब्लॉगिंग, कुछ भी लिख दे रहे हो, क्लिक बेट करना या सिर्फ टेक्स्ट लिखना, इमेजेस का ना होना, insurance, banking, health, supplement, yoga, इन सारी चीजों के ऊपर ब्लॉग बनाना, ये सारी चीजें अब नहीं चलती दोस्त। तो क्या चलता है वो मैंने आपको बता दिया। ब्लॉगिंग अभी भी प्रॉफिटेबल है। तो आप शुरुआत कैसे करेंगे? क्या इसके लिए पैसा खर्च करने की जरूरत होती है? नहीं दोस्त, आप गूगल के ब्लॉगर यानी ब्लॉग स्पॉट पे जाकर भी फ्री ब्लॉग बना सकते हैं, देन आप वहां से शुरू कर सकते हैं। मैं जानता हूं कि ऐसी बहुत सारी अनसैचुरेटेड निश है आज भी, जिस पर अगर आप ब्लॉग लिखोगे तो ना आपको डोमेन की जरूरत है, ना आपको पेड होस्टिंग की जरूरत है। गूगल का ब्लॉग स्पॉट फ्री वाला भी बहुत अच्छा रैंक कर सकता है। ये दुनिया बहुत बड़ी है, हर दिन नया टॉपिक निकल कर आता है, हर इंसान की अलग परेशानी है। आप यूट्यूबर्स से पूछिए जो कि टेक की वीडियोस बनाते हैं, हमारे इनबॉक्स ऐसी यूनिक यूनिक टेक की प्रॉब्लम से घिरे हुए होते हैं जो शायद दुनिया में पाँच छह लोगों को ही होगी। ऐसे यूनिक टॉपिक्स जिनकी ज़्यादा अभी मार्केट है ही नहीं, आप उनके ऊपर बना सकते हो। तो जाइए, अपनी क्रिएटिविटी दिखाइए, ब्लॉग्स बनाइए, लिखिए। लोग आज भी पढ़ते हैं, अगर उनकी कुछ पर्सनल प्रॉब्लम है कुछ भी, तो लोग आज भी सर्च करते हैं, उन्हें पढ़ते हैं, सीखते हैं, और आज भी आप ब्लॉग से पैसा कमा सकते हो। अगर आप चाहते हैं कि मैं बिगिनर्स गाइड दे दूं कि ब्लॉग बनाते कैसे हैं, मैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर ले जाऊं आपको, तो आप मुझे बता सकते हैं। मैं अपनी जो नेक्स्ट वीडियोस बनाऊंगा उसमें इंक्लूड कर दूंगा कि एक फ्री का ब्लॉग कैसे बनाया जाता है 2023 के हिसाब से, उस पर कंटेंट कैसे लिखना है और क्या चीज करनी है। इसके लिए आपको मेरे चैनल के साथ जुड़ा रहना पड़ेगा। तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आप नेक्स्ट जो भी अपडेट आए उससे आप जुड़े रहें। मैं आपको जरूर सिखाऊंगा कि ब्लॉगिंग में आगे कैसे बढ़ना है। आपको शायद ये पता नहीं होगा कि बहुत सारे सालों से, काफ़ी सालों से मैंने मैंने बहुत पहले एक ब्लॉग बनाया था, पाँच छः साल हो गए होंगे, वो आज भी पैसा दे रहा है। वो ऐसी निश है जो मैं किसी को बता नहीं सकता, बिकॉज वो निश अगर मैंने किसी को बता दी तो उसके ऊपर बहुत सारा कंपटीशन हो जाएगा। और शायद मेरा पाँच छः साल पुराना ब्लॉग जिस पे अब मैं कुछ भी नया नहीं लिख रहा हूँ पाँच छः साल से, वो फिर भी मेरे को महीने के काफ़ी पैसे दे रहा है। सो अगर आप भी सीखना चाहते हैं तो मेरे साथ जुड़े रहिए और मैं आपको सिखा दूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल HACKING में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल HACKING कोर्सेज हैं, आसान भाषा में आपको इथिकल HACKING सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good.